हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सब लोग। तो आज की इस वीडियो में हम phoenix palm को seed से ग्रो करेंगे। तो phoenix palm को जो है seed से ग्रो करना बहुत ही इजी होता है। phoenix palm इस तरह का दिखता है जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। phoenix palm जो होता है वो डेकोरेटिव प्लांट होता है। लोग अक्सर इसको अपने गेट के पास लगाना ज़्यादा प्रेफर करते हैं क्योंकि जो घर के गेट के पास है ये प्लांट देखने को काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगता है। ऐसा लगता है कि किसी बड़े से खजूर के पेड़ को श्रिंक कर दिया गया हो। तो जो हमारे पेड़ है इसको ग्रो करने के लिए कोकोपीट लिया है, इसको मैंने ज़्यादा पुश नहीं किया है, सिर्फ इसमें भर लिया है। इसको पुश नहीं करना। तो हमारा सॉफ्ट मीडिया ये रेडी है। आप चाहे तो इसकी जगह सैंड और सॉइल का मिक्सचर ले सकते हैं, सैंड और कोकोपीट का मिक्सचर ले सकते हैं। यहाँ पर हमारे पास phoenix palm के seeds, यानी कि ये जो seeds हैं ये मैंने रिसेंटली कलेक्ट करे हैं। जो हमारे एग्री जो हमारी जगह है जहाँ पर हमने phoenix palm लगा रखा है वहाँ पर seeds ये हमने कलेक्ट करे हैं उससे। तो ये जो seeds हैं काफ़ी ज़्यादा देखने को सुंदर भी लगते हैं। ये कई जगह भी काम आते हैं जैसे डेकोरेशन में, या फिर आप यूँ कह सकते हैं कि इससे तेल भी निकाला जाता है जिसको वनस्पति तेल कहते हैं या पाम ऑयल। तो अगर आप ये seeds ख़रीदना चाहते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में अभी जाके ख़रीद सकते हैं। होम डिलीवरी अवेलेबल है। आप चाहे तो इसको अपने घर भी मंगा सकते हैं। डिलीवरी चार्जेस इंक्लूड नहीं किए जाएंगे। तो जो ये हमारे seeds हैं इनको हम यहाँ पर अब लगाएंगे इस मीडिया के अंदर। ये seeds काफ़ी जो है हार्ड से होते हैं और गोल शेप के होते हैं। तो ये जो seeds हैं मैं इनको लगा दूंगा। इनको हम इस टाइम छः seeds लगाएंगे क्योंकि ज़्यादा प्लांट हमें अभी रिक्वायर नहीं है। तो जो छः seeds हम लगाने वाले हैं, ये जो seeds हैं ये अब जल्दी जर्मिनेट करेंगे क्योंकि अभी मानसून का थोड़ा सा सीज़न है, थोड़ी सी जो है हवा में नमी है, इसलिए जो seeds हैं ये जल्दी जर्मिनेट कर जाएंगे। seeds के बीच में इक्वल डिस्टेंस रखना है क्योंकि जो seeds हैं वो जब जर्मिनेट करेंगे तो एक साथ दूसरे का प्लांट लगने से ख़राब हो सकते हैं। इनको अब हम दबा देंगे इसी मीडिया के अंदर और इसके बाद हमें इसको ज़्यादा डीप नहीं दबाना, इसके बाद इसी मीडिया से कवर कर देंगे जिससे जो हमारे seeds हैं वो हमें दिखे ना, सिर्फ हमें जो कोकोपीट है वही दिखे। आप चाहे तो इसको पटक कर भी seeds कवर कर सकते हैं या फिर इसी तरह भी कर सकते हैं। तो जो हमारे seeds हैं ये अब अच्छे से आपको कवर होके दिख चुके हैं कि हमें यहाँ पे seeds नहीं दिख रहे हैं। ये बिगिनर्स के लिए टिप है, जब भी आप seed लगाएं तो उसको अच्छे से कवर कर दीजिए। अगर आप सॉइल यूज़ कर रहे हैं तो उसको ज़्यादा कवर मत कीजिएगा क्योंकि जो सॉइल होती है वो काफ़ी ज़्यादा हैवी वेट मटीरियल होता है जिससे जो हमारा seed है वो अच्छे से फिर जर्मिनेट नहीं कर पाता। अगर सॉफ्ट सॉइल है तो चलेगा। वैसे तो सॉइल जो होती है वो पानी देने के बाद हार्ड हो जाती है, लेकिन कोकोपीट नहीं होता।
जैसे कि यहाँ पर जो कोकोपीट है, ये अगर हम इसको पानी देंगे तो ये ज़्यादा हार्ड नहीं होगा as compare to the soil, क्योंकि जो सॉइल है वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड हो जाएगी टाइम के साथ। जैसे जैसे उसको पानी की कमी होगी वो हार्ड हो जाती है। अगर उसको हम रेगुलरली पानी देते रहेंगे तो जो सॉइल है वो काफ़ी ज़्यादा सौगी हो जाती है। इसलिए उसको एक बार अच्छे से पानी दे दीजिए, देन जो seeds हैं उसको लीव कर दीजिए। इससे जो हमारे seeds हैं वो सॉइल में भी इजीली जर्मिनेट कर जाते हैं। या फिर आप कोई ऐसी सॉइल भी ले सकते हैं जो कि हाई ड्रेनेज वाली हो, जैसे कि ये सॉइल है, ये हाई ड्रेनेज वाली है और इसके अंदर seeds इजीली जर्मिनेट कर जाते हैं। आप चाहे तो जो कोकोपीट है उससे कवर भी कर सकते हैं बाद में seed को लगा के, जिससे जो हमारे seed हैं उसको प्रॉपर पानी मिलता रहे। पानी मायने रखता है। तो जो हमारे seeds हैं इनको भी हम वाटरिंग करेंगे। तो जो पानी है वो काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है अगर seed जर्मिनेट करवाने हैं। तो मैं इनको वाटरिंग कर रहा हूँ, जैसे कि ये देख रखते हैं। तो पहला पानी seed को काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है। अगर हम seed को पहली बार वाटरिंग अच्छे से नहीं करेंगे तो जो अपना seed है वो ख़राब हो जाएगा और फिर हमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान देखने को मिलेगा। Seed है उसको मैंने अच्छे से वाटरिंग यहाँ पर करी हुई है। तो जो seed है हमारा वो काफ़ी ज़्यादा वाटरिंग करने की वजह से गलने लगेगा, यानी कि जो उसका आउटर शेल है वहाँ पर असर पड़ेगा पानी का। जैसे कि ये जो हमारा seed है ये इसका आउटर शेल है, जब इस पर पानी लगेगा तो इस पर कुछ ना कुछ असर तो पड़ेगा ही। जब इसके ऊपर पानी लगेगा, ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड seed है और गोल seed है, जैसे कि भिंडी के seed होते हैं। लेकिन भिंडी के seed भी कुछ हद तक सॉफ्ट होते हैं, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड seed होते हैं जो कि जर्मिनेट होने में कुछ टाइम ले सकते हैं। तो जो हमारे seeds हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छे से जर्मिनेट कर जाएंगे जब हम इन्हें लगा देंगे इसी तरह के किसी मीडिया में, जो कि हमारे जो seed हैं इसको जर्मिनेट करने में मदद करेगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलूँगा आपको इससे अगली वीडियो में।